अब देख लेते हैं हम लोग एक साइज 17 का question number 21 21st number question में हम लोगों से क्या कहा जा रहा है हम लोगों से कहा जा रहा है draw a rough sketch and find the area of the region bounded by the parabola आज मेरे पास दो parabola की equation दियो यह पहली parabola है मेरे पास y square is equal to 4x और दूसरी parabola है मेरे पास x square is equal to 4y सबसे पहले आपको इन दोनों कर्ब बनाना है तो मैं कर्ब बनाता हूँ देखना y square is equal to 4x कैसे हो जाएगा कुछ ऐसे हो जाएगा और x square is equal to 4y कुछ ऐसा हो जाएगा अच्छा यह दोनों इस point पे intersect करना है हम तो point of intersection भी निकालेंगे लेकिन आपको क्या find करना है आपको find करना है area bounded by these two curves तो area bounded क्या हो जाएगा यही वाला हो जाएगा अच्छा अब यह वाला अगर area bounded मुझे निकालना है तो मैं सबसे पहले intersection point निकालेंगे अपना food of focus डालता हूँ तो मैं x square is equal to 4y y की जगा मैं y कहां से निकाल के टाल सकता हूँ तो y कितना हो जाएगा मेरे पास root over 4x ठीक है root over 4x में यहां put करूँगा तो यहां कितना हो जाएगा मेरे पास root over 4x एक काम करता हूँ मैं दोनों साइट square कर देता हूँ यहां कितना हो जाएगा x की power 4 यहां हो जाएगा मेरे पास कितना 16 इंटो 4 x ठीक है तो देखना अगर मैं x की पावर 4 is equal to 64 x लिखो तो कोई दिक्कत नहीं तो एक काम करता हूँ मैं x की पावर 4 minus 64 x equal to 0 लिख देता हूँ उसको कोई दिक्कत नहीं तो एक काम करता हूँ मैं फिर x common ले लेता हूँ और यह कितना हो जाएगा मेरे पास 4 और कॉमा जो कुछ भी y की वहली होगी पुट करके देख लेते हैं x equal to 4 किसी भी equation में मैं पहले वाले input करता हूँ तो अगर मैं पहले वाले input करूँ तो देखना यहां कितना हो जाएगा y square is equal to 4 into 4 क्योंकि मेरे पास क्या था y square is equal to 4 x ठीक है तो y square is equal to 4 into 4 यानि कि y square is equal to 16 यानि कि y is equal to plus minus 4 अब y is equal to minus 4 तो होई नहीं सकता अच्छा क्यों नहीं हो सकता क्योंकि इस जगा पे हम दोको साफ साफ दिख रहा है कि y का जो भी coordinate आएगा वो positive भी आएगा ठीक है तो y minus 4 हो नहीं सकता है इसलिए y 4 होगा यानि कि ये point मेरे पास 4,4 हो जाएगा अब मुझे area bounded निकालना है देखना अगर एक काम करूँ मैं मैं 0 से लेकर 4 तक इस वाले curve को integrate कर दूँ तो मेरे पास ये पूरा area आजाएगा और फिर मैं 0 से लेकर 4 तक इस वाले curve को integrate कर दूँ तो मेरे पास ये वाला area आजाएगा और फिर इस वाले curve को integrate के integration में से इस वाले curve के integration को subtract कर दूँ तो ये वाला area आजाएगा अगर नहीं समझे तो फिर से समझाता हूँ समझ न, 0 से 4 तक अगर मैं इस वाले कर्व को integrate करूँ, तो ये वाला area आ जाएगा ठीक है, और अगर 0 से लेकर 4 तक इस वाले कर्व को integrate करूँ, तो ये वाला area आ जाएगा और ये वाला कर्व कुछ ऐसा था, तो अगर इस area मैं इस area घटाऊंगा तो यह वचा हुआ एडिया आ जाएगा और यही मेरा तो required एडिया है अच्छा तो एक काम करते हैं हम लोग हम लोग क्या करते हैं 0 से लेकर 4 तक यह कौन सा करव था भाई साब यह था मेरे पास y square is equal to 4x ठीक है y square is equal to 4x तो y square is equal to 4x मतलब y की value कितनी हो जाएगे मेरे पास y की value हो जाएगे मिरे पास root over 4x में से यह कौन सा करव था x square is equal to 4 y तो y की value कितनी हो जाएगे मेरे पास x square by 4 तो यही मेरे पास required area हो जाएगा अब इसको solve कर लेते हैं देखना 0 से लेकर 4 यह कितना होगा मेरे पास 2 root over x और यहां कितना हो गया x square by 4 तो अलग-अलग कर लेते हैं इसको तो 0 से लेकर 4, 2 root over x और minus में कितना 0 से लेकर 4, x square by 4 इसको अगले page में solve करते हैं, जाता है अच्छा रहेगा तो अगे solve करते हैं, यहां कितना हो जाएका मेरे पास 2 into x की power 3 by 2 into 2 by 3 और यह कहां से कहां तक 0 से लेकर 4 तक minus में कितना x cube और by में कितना 3 और यहां 1 by 4 तो पहले से था और यहां 0 से लेकर 4 तो यह कितना हो जाएका मेरे पास देखना 4 by 3 यहां 4 की power 3 by 2 और minus में कितना 1 by 4 और यहां देखना 4 का cube by में 3 ठीक है तो यह कितना हो जाएगा मिरे पास 4 by 3 और यह कितना हो जाएगा 2 का cube हो जाएगा ठीक है और minus 1 by 4 into 4 का cube और by में 3 तो यह हो जाएगा मिरे पास 4 का square तो यहाँ देखना 4 into 4 into 2 हो जाएगा नीचे 3 और यहाँ कितना हो जाएगा 4 into 4 by 3 तो देखना, एक काम करता हूँ, मैं 3 LC हम ले लेता हूँ, यहां कितना हो जाएगा, मिरे पास 4 x 4, 16, 16 x 32, 32 और माइनस में 16, यानि कि यह कितना होगा, मिरे पास 16 x 3, final answer हो जाएगा, ठीक है, 16 x 3 square unit होगा, और precisely बोलने तो,